Welcome to new video. इस वीडियो में हम लोग बहुत ही शानदार चीज करने वाले हैं। हम लोग सीखने वाले हैं कि हम किसी भी लोकेशन को ट्रैक कर कैसे कर सकते हैं Python की मदद से, सिंपली कुछ लाइंस ऑफ कोड की मदद से। तो मैं आप लोगों को स्टार्ट करता हूं, पर स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, अगर किसी ने मेरी ये Python की प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी है, क्योंकि ये जो वीडियो है ये इस प्लेलिस्ट का पार्टी होने वाली है, तो अगर आप किसी ने ये प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी है, मेरे चैनल पर जाके प्लेलिस्ट सेक्शन में आपको ये प्लेलिस्ट मिल जाएगी। मैंने यहाँ पर लगभग 44 वीडियोस डाल चुका हूँ और ये 45th video होगी। अगर किसी ने अभी तक नहीं एक्सेस करी है तो जाके एक्सेस कर लो यार। मैंने बहुत ही शानदार तरीके से, बहुत ही स्टार्टिंग से लेके बहुत ही अच्छी तरह मैंने हर चीज़ आपको समझाई है, जिससे बहुत ही कम समय में आपको हर चीज़ समझाई है, आप लोगों को बहुत अच्छा अच्छी तरह समझ में आएगा। तो मैं अब क्या करता हूँ, अपने काम पे आता हूँ और अपना पाईचार्म खोलता हूँ। सो पाईचार्म खोलते ही हम लोगों को कुछ ऐसा पाईचार्म दिखेगा। एक्चुअली मैं पाईचार्म इसलिए यूज़ करता हूँ, अगर आप लोग इस वीडियो के थ्रू इस चैनल पे आए तो मैं बता दूं, पाईचार्म बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है जिसके अंदर आप बहुत ही अच्छी की तरह खूबसूरती की तरीके से आप लोग Python कोड यहाँ पर रन कर सकते हैं। तो मैं भी अगर आपको सजेस्ट करूँगा तो आप लोग पाईचार्म ही यूज़ करें अगर मेरे साथ आपको काम करना है तो। उसके बाद क्या करता हूँ, सिंपली मैं हमेशा जैसे फाइल बनाता हूँ, एक Python फाइल बना लेता हूँ। उस Python फाइल का नाम मैं रखता हूँ Tracking, क्योंकि हम लोग नंबर ट्रैक करने वाले, हम लोकेशन ट्रैक करने वाले, तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, यहाँ पर सिंपली Tracking के नाम से एक Python फाइल बना लेनी होगी। जैसे कि Python फाइल बन जाएगी बहुत ही अच्छी तरीके से। उसके बाद जो हमारा दूसरा स्टेप रहेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप रहेगा, सारा चीज इसके बेसिस पे रहेगी। उसके लिए मुझे क्या करना होगा, एक फोन नंबर नाम से एक मॉड्यूल को इंस्टॉल करना पड़ेगा। अब आप लोग कहोगे कि यार ये फोन नंबर्स क्या चीज बता दी, तो देखो यार Python इसलिए ईजी लैंग्वेज बोली जाती है, इसलिए बहुत ही फन लैंग्वेज सीखी जाती है। आप इसे हैकिंग कर लो, आप इसे गेम बना लो, इससे यार कुछ भी कर सकते हो आप सीरियसली। और बहुत ही अच्छी लैंग्वेज है, कुछ कुछ लाइंस ऑफ कोड से ही आप लोग बहुत बड़ा काम कर सकते हो। तो धमाका है वही है, वही वाली बात हो गई, छोटा पैकेट बड़ा धमाका, तो वही वाली बात Python के अंदर है। तो आपको करना क्या है, ये मॉड्यूल इंस्टॉल करना है। मैंने ऑलरेडी ये मॉड्यूल इंस्टॉल करके रखा हुआ है। तो अगर एक आपको जानना है कि ये मॉड्यूल कैसे इंस्टॉल करा जाता है तो एक काम करो, मैं यहाँ पर देखो ऊपर आई कार्ड पे वो वीडियो आ रही होगी, उस आई कार्ड पे क्लिक करो। मैंने बता रखा है कि मॉड्यूल कैसे इंस्टॉल करा जाता है। यार छोटी सी वीडियो आप लोग को बहुत जल्दी समझ में आ जाएगी, पाँच छः मिनट के अंदर आप सीख जाओगे। पाँच छः मिनट नहीं यार, आप दो तीन मिनट में ही सीख जाओगे यार, बहुत बड़ी बात नहीं होती इंस्टॉल करना। तो मैं क्या करता हूँ, एंटर दबाता हूँ। एंटर दबाने के बाद मैं यहाँ पर इंपोर्ट कर लेता हूँ। क्या इंपोर्ट कर लेता हूँ, फोन नंबर्स। इस मॉड्यूल को इंपोर्ट कर लेता हूं कि आप फोन नंबर जी प्लीज प्लीज यहां पर आ जाइए, यहां पर प्रकट हो जाइए। तो फोन नंबर्स ने हमारी बात सुन ली। उसके बाद कहता है कि जब आगे कोड लिखो, तो हमको थर्ड स्टेप क्या करना है, थर्ड स्टेप हमको ये करना है कि हमको एक और Python फाइल बनानी पड़ेगी। तो मुझे क्या करूंगा, एक न्यू पे जाऊंगा और यहां पर Python फाइल बनाऊंगा और यहां पर इसका नाम मैं रख दूंगा नंबर फाइल। नंबर फाइल से एक Python फाइल मैं यहाँ पर बना लूंगा। इसके अंदर मैं क्या करूंगा, एक वेरिएबल लिखूंगा, नंबर वेरिएबल लेता हूं। उस नंबर वेरिएबल के अंदर अपना नंबर स्टोर करा दूंगा। एग्जाम्पल, जिस नंबर से आप लोग वो लोकेशन ट्रैक करोगे, यार एक नंबर तो चाहिए होगा एटलीस्ट, मतलब अगर आपको आईपी एड्रेस चाहिए होता है या फोन नंबर चाहिए होता है, उस फोन नंबर से तो आप करोगे कि यार कहाँ पे है वो बंदा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर उसका फोन नंबर लिखना पड़ेगा। ध्यान रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, फ़ोन नंबर लिखने से पहले यहाँ पर कंट्री कोड जरूर लगा देना कि जिससे कंट्री कोड से आप लोगों को पता लग जाए कि यार हाँ चलो आगे क्या क्या नंबर है। तो कंट्री कोड लगाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखना यार, कंट्री कोड जरूर लगाना। मैं सिक्योरिटी रीजन की वजह से अपना नंबर यहाँ पर नहीं दूंगा, तो मैं यहाँ पर इसको यहाँ पर थोड़ा सा स्किप कर देता हूँ नंबर लिखने के बाद। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मैंने नंबर यहाँ पर लिख चुका हूँ। उसके बाद मुझे क्या करना है, उसके बाद सिंपली सिंपली जो चीज़ मुझे फॉलो, स्टेप फॉलो कर रहा हूँ आप लोगों को, वो सिंपली यहाँ पर काम करना है। तो हमको क्या करना है, इंपोर्ट करानी है वो फाइल, कौन सी फाइल, नंबर वाली फाइल, नंबर वाली फाइल इंपोर्ट करानी है। From number file import number, जो कि हमने वहां पर वेरिएबल बनाया था। उसके बाद हमको क्या करना है, जो मेन काम करना है, उसके बाद मुझे क्या करना है, पहले कैसे मैं पता करने को बताऊं तो मुझे क्या करना होगा, यहां पर लिखना होगा from phone number, phone number लिखूंगा, उसके बाद यहां पर लिख दूंगा इंपोर्ट, और यहां पर मैं लिख दूंगा कैरियर। सिंपली सिंपली कैरियर्स लिख के यहां पर मैं काम कर लूंगा। उसके बाद मुझे क्या करना है, यहां पर एक काम करूंगा, एक वेरिएबल बनाना है सर्विस नंबर। इससे क्या होगा, इस कोड से क्या होगा, हम लोग इसकी सर्विस पता लगाएंगे कि यार ये कौन सा कंपनी का मोबाइल नंबर है, क्या करता है, ये सारी चीजें मैं बता दूंगा। बने रहो। अगर आप लोग ये सोच के आए हो कि यार लोकेशन ही बताओगे तो मैं लोकेशन भी बताऊंगा। पहले मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूं कि इसका सर्विस नंबर क्या है, वो कैसे पता करें। तो सर्विस नंबर से नाम से मैं एक यहाँ पर एक वेरिएबल डिक्लेयर करूंगा। उसके आगे मैं लिखूंगा फोन नंबर डॉट पार्स। मैं यहाँ पर सिंपली यहाँ पर उसको पार्स कर दूंगा। पार्स करने के बाद यहाँ पर मैं दो चीजें लिखूंगा ब्रैकेट के अंदर। एक तो मैं लिखूंगा यहाँ पर नंबर, जो कि ये मेरा नंबर है, कॉमा, कॉमा लिखने के बाद यहाँ पर मैं लिखूंगा आर ओ, ठीक है। सिंपली यहाँ पर मैं लिख दूंगा आर और ओ। उसके बाद मैं सिंपली यहाँ पर एंटर करूंगा और यहाँ पर मैं प्रिंट करा दूंगा। क्या प्रिंट करा दूंगा, जो कि मैंने यहाँ पर बुलाया होगा कैरियर्स को। अब मुझे यहाँ पर कैरियर यूज किया है तो मैंने लिख दूंगा carrier dot name for number, name for number लिखूंगा। तो देखो Python इसलिए इजी है, देखो अपने आप से इसने बता दिया कि यार आगे आपको ये लिखना है, तो मैंने सिंपली वहां पर एंटर दबाया और इसने अपने आप यहाँ पर छाप दिया। उसके बाद मुझे क्या करना है, यहाँ पर लिखना होगा जो कि मैंने यहाँ पर वेरिएबल यहाँ पर डिक्लेयर किया है service number, service number comma, और मुझे यहाँ पर मेंशन करनी होगी मेरी लैंग्वेज कि मुझे किसके अंदर वो लैंग्वेज चाहिए। तो इंग्लिश चाहिए मेरे को, तो मैंने यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर सिंपली सिंपली लिख दिया ई एन। अब मैं इस कोड को यहाँ पर अगर रन करूं तो आप लोग खुद ही देख लेना कि यहाँ पर क्या सिस्टम होगा। यहाँ पर इसका सिंपली सिंपली कोड यहाँ पर आ जाना चाहिए कि ये कौन सी कंपनी का मोबाइल नंबर है। तो देखो इसने बता दिया ये एयरटेल का मोबाइल नंबर है। तो यार तालियां तो बजानी चाहिए। देखो आपके भाई ने इतना अच्छा कोड लिखा और उससे आपको इसका पता लग गया कि यार ये कौन सी सर्विस का नंबर है। आप देख रहे हो, आप कोई भी एक वेबसाइट क्रिएट कर सकते हो जिसके अंदर आप ये चीजें उसको प्रोवाइड कर सको किसी इंसान को। यार देखो आपको मतलब खुद ही देखो आपके कितने बेनिफिट है। आप दिमाग लगाना चाहो तो इन कोड की वजह से आप बहुत कुछ डेवलप कर सकते हो यार। ये चीजें तो बेसिक चीजें होती है जो मैं आप लोगों को सिखा रहा हूं। अब देखो मैंने कैसे कि आप लोगों को बता दिया कि मैं यहाँ पर कंपनी नंबर बता दिया।
अगर मैं सेकंड स्टेप पे कहूँ आपको कि मैं अब आपको बताने वाला हूं कि ये लोकेशन कहाँ का है, कौन सी कंट्री का है, सब कुछ बताना चाहूँ तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, फ्रॉम तो मैंने दोबारा से यहाँ पर लिखना होगा from phone number import carriers. Simply simply जो मैंने ऊपर वाला या वाला स्टेप किया था वही स्टेप यहाँ पर दोहरा देना है, दोबारा से वही स्टेप यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद मुझे क्या करना होगा, एक्चुअली यहाँ पर थोड़ा सा ट्विस्ट है, मैं यहाँ पर मिस कर गया। थोड़ा ट्विस्ट ये आएगा कि मुझे यहाँ पर लिखना पड़ेगा जियो कोडर। अब जियो कोडर क्या होता है, कंट्री की लोकेशन बताने के लिए यहां पर हम यूज करते हैं फोन नंबर, फोन नंबर, ये फोन नंबर में से एक जियो कोडर है। फोन नंबर लाइब्रेरी में से हमको एक जियो कोडर वहां पर इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो मैंने इंपोर्ट कर लिया है जैसे कि। उसके बाद मुझे क्या करना होगा, हमेशा की तरह जैसे यहाँ पर एक वेरिएबल डिक्लेयर किया था वैसे एक वेरिएबल यहाँ डिक्लेयर कर दूंगा। तो जैसे कि मैं यहाँ पर कोई भी वेरिएबल डिक्लेयर कर देता हूँ, लाइक सी एच नंबर, कुछ भी ले सकते हैं यार वेरिएबल, आप कुछ भी ले लो, आपकी मर्जी है। सी एच नंबर लिया मैंने और यहाँ पर मैं फ़ोन नंबर को पार्स करा दूंगा, जैसे कि मैंने ऊपर कराया था तो मैंने इसको यहाँ पर पार्स कराया। उसके अंदर दो चीज़ें लिखनी है, जैसे मैंने ऊपर लिखी थी नंबर कॉमा, और यहाँ पर मैं लिख दूंगा अंदर सी एच। अब सी एच का मतलब क्या है, सी से तो हो गया कंट्री और एच से हो गया उसकी हिस्ट्री। तो कंट्री हिस्ट्री निकालने के लिए हमको यहाँ पर सिंपली लिखना है सी एच। उसके बाद मुझे क्या करना होगा, यहाँ पर सिंपली जैसे ऊपर प्रिंट किया था मुझे यहाँ पर प्रिंट कर देना है। प्रिंट करना है जियो कोडर डॉट, जैसे डी एस लिखोगे ना, देखो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन फॉर नंबर ऑटोमेटिकली लिख के आ जाएगा। उसके अंदर भी आपको दो चीजें लिखनी होंगी। यहाँ लिखना होगा सी एच नंबर, जो कि मैंने वहां पर वेरिएबल लिखा था, आ, जो ही मैंने यहाँ पर वेरिएबल लिखा था वो वेरिएबल आपको दोबारा से सिंपली यहाँ पर लिख देना है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा C H number, C H number comma comma लगाऊंगा और उसके बाद मैं लिख दूंगा मेरी लैंग्वेज ई एन। और अब मैं इसको अगर रन करूं तो आप लोगों को पता लग जाएगा कि आप लोगों ने कितना बड़ा काम आपने यहाँ पर कर लिया है। देखो यहाँ पर दिखा देगा, थोड़ा सा टाइम ले रहा है। इसने एयरटेल तो प्रिंट कर दिया कि कौन सी कंपनी का है। देखो इसने यहाँ पर यह भी बता दिया कि ये इंडिया से है, क्योंकि मैं एक इंडियन हूँ, प्राउड टू बी इंडियन। और इसने बता दिया है कि यार आपका जो नंबर है वो है इंडिया से। तो यार अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो यार देखो लाइक तो करना चाहिए आप लोगों को, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना चाहिए अगर आप ऐसी ट्रिक्स सीखना चाहते हैं। बहुत ही अच्छी ट्रिक सिखाई है यार मैंने, मतलब ऐसी ट्रिक कौन सिखाता है, आप शायद यूट्यूब पे ढूंढ लो, आपको मतलब बहुत ही मुश्किल से ये चीज़ें मिलेंगी। देखो वो चीज़ें मैं आप लोगों को यहाँ पर सिखा रहा हूँ। तो उसके लिए आप लोगों को क्या करना है, एक थम्स अप देना है लाइक की फॉर्म में, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन आपको दबा देना है। तो आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर नहीं अच्छी लगती वीडियो कोई चक्कर नहीं, आप लोग इसको डिसलाइक भी कर सकते हैं। और वही मैंने आपको दोबारा से रिपीट कर दूं, ये सोर्स कोड मेरी वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा, जो कि डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक प्रोवाइड हो जाएगा, वहां से जाके आप सोर्स कोड भी ले सकते हैं।
और चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो और ये प्लेलिस्ट जरूर एक्सेस कर लेना यार। प्लेलिस्ट एक्सेस करने से क्या होगा, Python के मास्टर बन जाओगे। मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि मैं आप लोगों को Python का मास्टर बना के रहूँगा, जो जो मेरी चीज़ें फॉलो करता रहेगा उसको Python का मास्टर मैं बना के रहूँगा। तो thank you for watching guys, आशा करता हूँ आप लोगों को अच्छा लगेगा। मिलते हैं अगली एक शानदार वीडियो के साथ जिसमें मैं कुछ अटरम पटरम वैसे ही सिखाऊंगा। Bye bye.